Hello friend, welcome to my channel. Long asteen का design बनाने के लिए हमने asteen की लंबाई साढ़े उन्नीस इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने नीचे की साइड से कितनी ली है ये नाप लेते हैं। इसकी चौड़ाई बाईस इंच है। ये देखिए, नीचे की साइड से आपको बाईस इंच चौड़ाई लेनी है, ऊपर की साइड से आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब हम इसमें छोटे-छोटे ऐसे चूनट बना लेंगे। एकदम छोटे-छोटे वाले चूनट बनाने हैं हमें। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमें एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेना है। कपड़े में हमें पीछे की साइड में इस्त्री की सहायता से बाकरम को चिपका लेना है। कपड़े की लंबाई बारह इंच है और इसकी चौड़ाई छः इंच है। अब हम इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे। बीच में से फोल्ड करने के बाद अब हम यहाँ पे कोने की साइड में डेढ़ इंच की ऐसे तिरछी में लंबाई पे टिक लगाएंगे। अब हम इसे हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ से हमें ऐसे कट कर लेना है। अब हम बीच में से कट कर लेंगे। तो ये देखिए, एक साथ हमने दो design की कटिंग कर ली है। अब दोनों design को तैयार करने के लिए हमें एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेना है। उस कपड़े के ऊपर हमें design को ऐसे लगाना है और जिस शेप में हमारे design की कटिंग की गई है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेना है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और दूसरा वाला design है जो इस साइड में लगा लेंगे और बिल्कुल इसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और जिस शेप में हमारा design है बिल्कुल उसी शेप में हमें कपड़े को ऐसे कट कर लेना है। अब हम इसे सीधा करेंगे। तो ये देखिए, इसे ऐसे फोल्ड करके सीधा कर लेना है। दोनों design को अच्छे से सीधा कर लेंगे। इसे सीधा करने के बाद हमें इसके ऊपर सिलाई चला देनी है, जिससे हमारा दोनों कपड़ा एक दूसरे में अच्छे से ज्वाइंट हो जाएगा। तो सिलाई हम यहाँ से करेंगे इसके ऊपर। ये देखिए, यहाँ से इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला देनी है, दोनों साइड में सिलाई चलानी है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और दूसरे वाले design के ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ पांच कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों छः इंच है। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच कपड़े हमने लिए हैं। अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेना है।
सारे कपड़े को हमें बिल्कुल इसी तरीके से फोल्ड करते हुए एक के ऊपर एक लगाते जाना है। ये देखिए, ऐसे थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें एक के ऊपर एक लगाना है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने सारे कपड़े को एक के ऊपर एक लगा लिया है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय सारे design को आपको परफेक्ट शेप में बैठाते रहना है, क्योंकि ऐसे सिलाई चलाने पे हमारा design इधर उधर तो पक्का होता है, तो इसलिए सारे design को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब इसके दोनों साइड में हमें ये वाला design लगाना है। ये देखिए, ऐसे हम लगाएंगे। थोड़ा सा तिरछी में हमें ऐसे कर लेना है दोनों design को। तिरछी में करने के बाद अब हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला देंगे। ऐसे सिलाई चलाने के बाद अब हमें डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े को दोनों साइड से फोल्ड करते हुए हमें इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें इस चौड़ी पट्टी वाली डोरी की कटिंग करनी है। तो हम ढाई इंच की लंबाई नापेंगे और यहाँ से कट कर देंगे। सेम साइज का ऐसी हमें ढेर सारी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, ऐसी हमने ढेर सारी कटिंग कर ली है। अब हमें ये वाली design लेनी है और इसके ऊपर हमें यहाँ से ऐसे सिलाई चलानी है। ये देखिए, यहाँ पर ऐसे हम सिलाई चलाएंगे इसके ऊपर। अब जो हमारा चौड़ी पट्टी वाला डोरी है वो ले लेंगे। इसे ऐसे फोल्ड करके हमें design में यहाँ पर लगाना है। थोड़ी थोड़ी दूरी पे हम चौड़ी पट्टी वाली डोरी को फोल्ड करके यहाँ पे ऐसे लगाते जाएंगे। इस तरीके से आप इस design को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और सेम स्टेप को फॉलो करते हुए ऐसी design हम दूसरे साइड में भी बना लेंगे। तो ये देखिए, हमने दोनों साइड में सेम design बना ली है। अब हमें यहाँ से साढ़े चार इंच की लंबाई नापनी है और टिक लगा लेनी है। दूसरे साइड में भी हम साढ़े चार इंच की लंबाई पे ऐसे टिक लगा लेंगे। अब हम स्केल की सहायता से ऐसे लाइन अप करेंगे। लाइन अप करने के बाद बिल्कुल इसी लाइन के ऊपर हमें एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है।
यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। अब हमें इस design में मोती लगाना है। तो ये देखिए, सुई धागा की मदद से हम design में ऐसे मोती लगाएंगे। इस design को फ्रेंड आप सूट के sleeves में भी यूज कर सकते हैं और ब्लाउज के sleeves में भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये design पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। ये देखिए, सारे design में हमें ऐसे मोती को लगा देना है। इस तरीके से आप design में मोती को इजीली लगा सकते हैं। हमने सारे design में मोती को ऐसे लगाकर तैयार कर लिया है। अब जो हमने asteen में चुनट वाली सिलाई की थी उसे हम ले लेते हैं। ये देखिए, चुनट वाले design को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद ये देखिए, हमारा design कपड़े में ज्वाइंट होने के बाद बहुत ही सुंदर लग रहा है। लेकिन हमें इस design में एक बटम लगाना है, तो बटम को हमें यहाँ पर लगाना है फ्रेंड। सुई धागा की मदद से हम बटम को यहाँ पे लगा देंगे। अगर आपको ऐसी बटम बनाने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। ऐसे design को तैयार करने के बाद अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके किनारे की साइड में ऐसे सिलाई चला लेंगे। तो जो आपका साइज है वो साइज नापने के बाद किनारे की साइड में आपको ऐसे सिलाई चला लेनी है asteen की शेप में। अब हम इसे सीधा करेंगे। सीधा करने पे हमारा design और भी प्रीटी लग रहा है, जो कि आप पे बहुत ही सुंदर लगेगा। साइड से हमारा design कुछ इस तरीके का दिखेगा। ये देखिए, मोती वाला design इस तरीके से दिखेगा और बीच में बटम का ऐसा design दिखेगा। किनारे की साइड से आप अपने साइज के अनुसार टाइट कर सकते हैं इसे। तो फ्रेंड, हमारा design बन के पूरी तरीके से कंप्लीट हो चला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए design के साथ। Thanks for watching my video.